बाल खुले रखना तो आजकल एक फैसन बन गया है कहने का भाव यह है कि 21 सदी के इस मौडरन जमाने में पुक्त ही कम लड़कियां ऐसी देखने को मिलेंगी जिन्हें बाल मांदने का सौब पहले जमाने में तो किसी खास अवसर पर या किसी खास मौके पर ही महिलाएं वो लड़कियां खुले बालों में देखने को मिलती थी लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आजकर लड़कियां फैसन के पीज़े फागर हैं लड़कियां फैसनेबल दीखने के लिए अपने बाल खुले रखती हैं। ऐसे में आप सबी को यह फाद बताना चाहती हूँ कि भारतिय संस्क्रिटी में इस बात का जिक्र किया गया है। कब हमें खुले बाल रखने चाहिए और कब नहीं फैसन के पीचे भागने से कई बार उसका खामी आ जाना हमें भुगतना पड़ता है बहुत सारी लड़कियां वो महलाएं तो ऐसे भी होते हैं जो रात में खुले बालों में सोना पसंद करती हैं उन्हें इसकी आदत होती है अब आप सोच रहे होंगे कि आपको ये सब बताने के पीचे हमारा मकसद क्या है तो आपको बता दे खुले बालों के बारे में सांस्त्रों में कुछ खास बाते वर्मित हैं जिसके उपर हमें गौर करने की जरूरत है क्योंकि इसमें किये कि वर्मन के अनुसार महिलाओं का खुले बालों में रहना अच्छा नहीं माना जाता है बल्कि यूँ कहें हिंदु धर्म के सांस्त्रों में मानों के सरे सिर्शूरी भी हर छोटी बड़ी जानकारी दी गई है तो आईए जानते हैं इनमें ऐसा क्या लिखा है जिसके अनुसार महिलाओं का खुले बालों का रखना असूर होता है हेलो दोस्तों दर डिवाइन सोल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक, सेयर और सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले साथ ही नोटिफिकेशन बिल को जरू प्रेज करें ताकि हमारे आने वाले अर्ले डेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक तक कालिको हो सके दोस्तों, धान्मिक सास्तों के अनुसार महिलाओं को हमीसा बाल बान कर रखने चाहिए कहते हैं महिलाओं को बाल खुला रखने का मतलब होता है कि वह किसी का सोग मना रही है इसी वज़े से महिलाओं को बाल बान कर रखने की सलाह दे जाती है एक पौडानिक मन्यता है जिसके अनुसार इस कथा में यहाशा जिक्रिपी है कि जब माता सीता का विवाह भुवान स्री राम जी के साथ हुआ था तब उनकी माता ने उनके बाल पांटे वे कहा था कभी बालों को खुला मत रखना क्योंकि बनेवे बाल हमेशा रिस्तों को ब रात में बाल को खोल कर सोती है तो उनके उपर नकारात्मक सक्तियों का प्रभाव अधिक होता है दोस्तों बालों के द्वारक कई तरह की तंत्र से जुड़ीवी ग्रियाएं भी होती हैं इसके अलावा अगर कोई महिला फुले बाल रखके या फिर कड़के असुद या अं करने से आयोध्या में अमंगल हो गया था यह हम सभी जानते हैं और इसी कारण से महिलाओं को खुले और फुल्जे बाल नहीं रखने चाहिए खुले बाल रखने से महिलाओं की सोज और आजरन दोनों खराब होने लगते हैं वहीं ऐसा भी कहा जाता है कि जो पूरूस बड हम खुले बाल रख सकते हैं यह उससे भी जादा एहम सवाल होता है तो इसके बारे में भी हमें जानना होता ही आवे सक हैं सास्त्रों के अनुसार माना जाता है महिलाओं को किवर बाल तब ही खुले रखने चाहिए जब वह एकांत में अपने पती के साथ हूँ इसके जानकाड़ी के लिए अप लगातार हमारे चैनल के बने रहें आगले वीडियो में एक नहीं जानकाड़ी और अद्बू जानकाड़ी के साथ वह से मिलोंगे तब तक के लिए प्यार भड़ा नमस्कार